बिहार के मोतिहारी में शादी होने के बाद विदाई के वक्त दुल्हा ने दुल्हन का वर्जिनिटी टेस्ट करवाने के लिए कहा। यानी कि दुल्हा जानना चाहता था कि शादी से पहले दुल्हन का किसी और पुरुष के साथ कोई शारीरिक संबंध था या नहीं। ये सुनते ही लड़की के परिवार वाले आग बबूला हो उठे और उन्हें दुल्हा के साथ उसके पिता और बाकी के दो बहनोई को बंदी बनाकर लगभग दो दिनों तक अपने घर में ही रखा और उसी वक्त विदाई भी रोक दी गई। इस बात को लेकर ढेरों बवाल हुआ। शादी समारोह में आए लोग दो धड़ा में बट गए, जिनमें से एक का मानना था कि दुल्हा ने बिल्कुल वाजिब मांग रखी है। कई सारे लोगों को शायद ऐसा लग सकता है कि ये बिल्कुल वाजिब मांग है। पुरुष को ये जानने का अधिकार है कि मेरे होने वाले दुल्हन का संबंध शादी से पहले किसी और पुरुष के साथ था या नहीं। वहीं पर दूसरा धड़ा इस बात से आग बबूला हो उठा। उन्हें लगा कि ये बेहद भद्दी सोच है और संकीर्ण सोच का नतीजा है। फिर इस बात को लेकर जमकर बवाल हुआ। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। बिहार के मोतिहारी में शादी के बाद दूल्हे की तरफ से जब ये डिमांड रखा गया कि वो चाहता है कि उसकी दुल्हन का वर्जिनिटी टेस्ट हो, यानी कि ऐसा टेस्ट जिसमें ये पता चल जाए कि उसकी होने वाली दुल्हन का शारीरिक संबंध शादी से पहले किसी और पुरुष के साथ था या नहीं। इस डिमांड को सुनते ही लड़की वाले आग बबूला हो उठे और लड़के पक्ष के लोगों को लगभग दो दिनों तक बंधक बनाए रखा। इसके बाद पुलिस और आसपास के लोग लड़के वाले को छुड़ाने आए और उसके बाद इस बात पर ढेरों बवाल हुआ और अंत में दुल्हे को छोड़ा गया, लेकिन दुल्हन ने साफ जाने से इनकार कर दिया। पूरा मामला तुरकौलिया थाना के चारागाह गांव का है, जहां बीते दिन 16 नवंबर को स्वर्गीय गुदरी बैठा की बेटी की शादी होने वाली थी और इसके लिए बेतिया से निर्मल बैठा के बेटे सूरज बैठा की बारात आई थी। सब कुछ इंतजाम हो चुका था, समय पर बारात आ गई, सारे रीति रिवाज हो गए और सब कुछ अच्छे तरीके से होते हुए शादी भी निपट गई। लेकिन जब बात विदाई की आई तो लड़के ने ये अजीबोगरीब मांग रख दी, जिस पर खूब बवाल हुआ। 16 नवंबर को खूब बैंड बाजे के साथ बेतिया से बारात चारागाह आई थी और धूमधाम से सारे रीति रिवाज को निभाते हुए शादी पूरी हुई। लेकिन जब बीते दिन गुरुवार की सुबह विदाई का समय आया तो उस वक्त अचानक से लड़का और लड़की पक्ष में किसी बात को लेकर विवाद शुरू हुआ, जिस पर लड़की वाले अपनी बेटी की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए उन्होंने एक मांग रखी कि आप लोग एक पेपर बनवा लीजिए जिसमें ये बात लिखी हो कि मेरी लड़की को ससुराल में कोई भी दिक्कत नहीं होगा, उसे किसी भी तरह की दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा और वो अपने ससुराल में सुख से रह पाएगी। लेकिन इस मांग पर दूल्हे पक्ष के लोग नाराज हो गए और उन्होंने एक ऐसी मांग रखी जिस पर शादी समारोह में उपस्थित सभी लोग आक्रोशित हो गए। उन्होंने कहा कि हमें भी लड़की का मेडिकल जांच करवाना है जिसमें ये बात पता चल जाए कि लड़की वर्जिन है या फिर नहीं।
लड़की का शादी से पहले किसी और पुरुष के साथ कोई शारीरिक संबंध था या नहीं, हमें इस बात की पुष्टि करवानी है। इसको लेकर दोनों पक्ष में खूब धक्का मुक्की हुआ और लड़के पक्ष के लोगों ने ये भी आरोप लगा दिया कि लड़का शराबी है, इस वजह से अब हम लड़की की विदाई नहीं होने देंगे। क्योंकि लड़के ने बहुत ही भद्दा डिमांड रखा था, इस वजह से दुल्हन पक्ष के लोगों ने दूल्हे और उनके परिजन को दो दिनों के लिए बंधक बना लिया, जिसमें दुल्हा, उसके पिता और दूल्हे के दो बहनों शामिल थे और पूरे दो दिनों के लिए उन्हें मोतिहारी में ही बंधक बनकर रहना पड़ा, जिसके बाद लड़के पक्ष के कुछ लोग फिर मोतिहारी आए और पंचायती बुलाई गई, जिसमें विचार विमर्श करके दूल्हे पक्ष के लोगों को छुड़वाया गया। घटनास्थल पर पुलिस भी आई और थाने में शिकायत दर्ज करवाकर 18 नवंबर को लड़के वालों ने लड़का, उसके पिता और दोनों बहनोई को मुक्त किया है। वहीं दूसरी तरफ दुल्हन इस बात से बेहद नाराज है, क्योंकि लड़के वालों ने उसके कैरेक्टर पर सवाल उठाया था, इस वजह से वो दूल्हे के घर जाने से इनकार कर देती है। बाकी इस घटना के बाद कुछ लोगों का मानना है कि दूल्हे की मांग बिल्कुल सही थी और इस कारण से दुल्हन को नाराज नहीं होना चाहिए था। लेकिन वहीं कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें दूल्हे की मांग साफ तौर पर नाजायज लगती है और उन लोगों का ये मानना है कि ये बेहद ही संकीर्ण सोच है, जिस वजह से केवल महिलाओं को अग्नि परीक्षा देनी पड़ती है और पुरुष के साथ ऐसा कुछ भी नहीं होता। बाकी आप इस बारे में क्या सोच रखते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।